ये क्या है बच्चे क्या तुम कुछ सब्जय खरिदना चाते हो क्या तुम ब्रोकली खरिदना चाते हो चोटे पेल जैसा है अच्छा है और हरा है क्या थोड़ा सा मुझे दोगे क्या तुम टमाटर खरिदना चाते हो बॉल के जैसा दिखता है ये लाल गुल और रसीला है मुझे लगता है मैं पूरा खालू क्या तुम आलू खरिदना चाते हो ये बुरा और बड़ा है इसे मिक्स कर सकते हैं और मैश भी कौन सा हम ले सकते हैं बच्चे तुम लोग बहुत अच्छे हो सबसी अच्छा है तुमारे लिए ये हेल्दी है और स्वादिष्ट भी धोड़ा जाता तुम लोग खालो ये है नारंगी गाजर चलो इसको तुम सब खालो बहुत स्वादिष्ट है गाजर तुम्हारे खाने के लिए याम ओ ये देखो बुट्टा ये है पीला सुरज के जैसा क्या ये भी कुछ खरीट सकते है तुम्हारे लिए सारी सबजिया क्या तुम हीरा खरीदना चाहते हो ये है हरा और लंबा ये काजर जैसा क्रंची है एक लेलो और खालो बच्चे तुम लो बहुत अच्छे हो सबजी अच्छा है तुम्हारे लिए ये हेल्दी है और स्वादिष्ट भी थोड़ा जादा तुम लो खालो सुनो बच्चो ये नहाने का समय है चलो नहाने चलो पर मैं गीली हो जाओंगी तुम साफ हो जाओगे पर मैं कल नहाई थी पर तुम्हे रोज नहाना चाहिए नहा के तुम साफ हो जाओगी साबून से घिस के तुम नहाओ साबून लगाओ साबून लगाओ साबून लगाओ साबून लगा के साफ हो जाओ साबून लगाओ साबून लगाओ साबून लगा के साफ हो जाओ अब हात सब करो साबुन खतम हो गया उसका मत सोचो मुझे लगता है पानी आ रहा है तुम है साब करने के लिए काफी है नहा के तुम साब हो जाओगी साबुन से घिसके तुम नहाओ साबुन लगाओ, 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 साबुन रख सकते हैं हां बिलकुल हम रखेंगे इटावेल बालों को सुखाएगा हम इससे बालों को सुखाएंगे नहा के तुम साफ हो जाओगी साबून से घिस के तुम नहाओ नहां के तुम साफ हो जाओगी, साबून से घिस के तुम नहाओ साबू लगा के साफ हो जाओ ये बहुत मज़े दर्धा ना? अब तुम आराम से स्कुल जा सकते हो गुड़ बाई ऐसे हम बिस्तर बनाते हैं ऐसे हम चहरा धोते हैं ऐसे हम चहरा धोते हैं सुभा सुभा ऐसे हम दाज साफ करते हैं करते हैं, करते हैं ऐसे हम दाज साफ करते हैं सुभा सुभा ऐसे हम बाल बनाते हैं बनाते हैं, बनाते हैं ऐसे हम बाल बनाते हैं सुबह सुबह ऐसे हम जूते पेहनते हैं पेहनते हैं ऐसे हम जूते पेहनते हैं सुबह सुबह ऐसे हम नाश्टा खाते हैं सूभा सूभा ऐसे हम स्कूल जाते हैं जाते हैं, जाते हैं, ऐसे हम स्कूल जाते हैं, सुभा सुभा दादा जी का था एक खेत, इया इया ओ, उस खेत में कुछ गाए थी, इया इया ओ, यहां मूँ मूँ करे, वहां मूँ मूँ करे, यहां मूँ वहां मूँ हर जगा मूँ मूँ, दादा जी का था एक खेत, इया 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 ओ दादा जी का था एक खेत उस खेत में कुछ पीगी था यहाँ ओइंक ओइंक करे वहाँ ओइंक ओइंक करे यहाँ ओइंक वहाँ ओइंक हर जग ओइंक ओइंक दादा जी का था एक खेत इया इया ओ दादा जी का था एक खेत इया इया ओ उस खेत में कुछ बर्तक थे इया इया ओ यहाँ क्वैक क्वैक करें वहाँ क्वैक क्वैक करें यहाँ क्वैक वहाँ क्वैक हर जगा क्वैक क्वैक दादा जी का था एक खेत इया इया ओ दादा जी का था एक खेत इया इया ओ उस खेत में कुछ घोडे थे इया इया ओ यहाँ नई नई करे वहाँ नई नई करे यहाँ नई वहाँ नई हर जग नई नई दादा जी का था एक खेत इया इया ओ दादा जी का था एक खेत इया इया हूँ उस खेत में कुछ भेड थे इया इया हूँ यहां बाबा करे वहां बाबा करे यहां बाबा बाबा हर जगा बाबा दादा जी का था एक खेत इया इया हूँ दादा जी का था एक खेत इया इया ओ उस खेत में कुछ चीकन थे इया इया ओ चिक चिक यहां चिक चिक वहां यहां चिक वहां यहां चिक वहां चिक हर जगा चिक चिक दादा जी का था एक खेत इया इया ओ माम्मी माम्मी मुझे चोट लगी है मम्मी मम्मी घुटने पे चोट लगी मुझे दर्द हो रहा है मदद करो बच्चे बच्चे मम्मी को देखने दो यहां लगाओ बैंडेड प्यारे बच्चे पापा मदद करो पापा पापा मेरी कोहनी में चोट लगी मैं बाइक से गिर गई कच्चरे में ओ मेरे बच्चे पापा यही है मैं तुम्हे उठाओंगा और प्यार करूंगा दिखो मम्मी को अभी हाथ में चोट लगी थोड़ा तो जला है उतना भी नहीं बेचारी मम्मी ने हाथ में चोट लगाई थोड़ी दबै लगा लो ठीको जाएगा मम्मी डैडी मुझे चोट लगी है मम्मी पापा ओ नहीं नहीं मुझे चोट लगी है पैर के उंगलियों पे बच्चे बच्चे तुम मत रो हम ठीक कर देंगे तुम डरो मत आउच ओ बच्चे देखो पापा ने ये क्या कर लिया अपने ही ओंगली में चोट लगा लिया पापा पापा ये बैंडिड लगा लो पापा को भी चोट लग सकता है आपके मनत के लिए कुछ है मेरे पास पापा याम कुकीज मेरी सबसे अच्छी दवाई है